इस वीडियो में हम oneplus Nord CE 3 Lite 5G को iQOO Z7 5G के साथ कंपेयर करने वाले हैं। Nord CE 3 Lite 5G को बीस हज़ार रुपये की रेंज में भारत में लॉन्च किया गया है। इसमें स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट मिलता है। इसके फीचर और प्राइस के हिसाब से इस फ़ोन का मुकाबला iQOO Z7 5G से होने वाला है। दोनों फ़ोन में लगभग एक जैसे आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं, दोनों का प्राइस भी लगभग सेम है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोनों के प्राइस की बात करते हैं। बात करें oneplus Nord CE 3 Lite 5G की, तो ये फ़ोन दो वेरिएंट में आता है। दोनों में आपको आठ जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी और दो सौ छप्पन जी बी की स्टोरेज देखने को मिलती है। एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वेरिएंट वाले फ़ोन का प्राइस उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है और जिसमें आपको दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज मिलती है उसका प्राइस इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इसमें आपको दो कलर ऑप्शन मिलते हैं, एक है क्रोमेटिक ग्रे और दूसरा है पेस्टल लाइम। वहीं iQOO Z7 5G की बात करें तो इसमें भी आपको दो कलर ऑप्शन मिलते हैं, जो कि नॉर्वे ब्लू और पैसिफिक नाइट कलर हैं। फ़ोन दो स्टोरेज ऑप्शन में आता है। इसमें आपको छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है, जिसका प्राइस अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। और जो इसका दूसरा वेरिएंट है उसमें आपको आठ जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है और इसका प्राइस उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। OnePlus Nord CE 3 Lite 5G में Android 13 based Oxygen OS देखने को मिलता है। फ़ोन में 6.72 इंच की full H D plus L C D display है, जिसमें आपको ten eighty into twenty four zero zero pixels resolution मिलता है। डिस्प्ले के साथ एक सौ बीस हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, साथ में 680 निट्स की आपको ब्राइटनेस देखने को मिलती है और डिस्प्ले में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी मिलता है। बात करें इसके चिपसेट की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 695 5G processor के साथ आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी तक की U F S two point two storage का सपोर्ट मिलता है। इसमें आपको सोलह जी बी तक की वर्चुअल रैम का सपोर्ट भी मिलता है। अब बात करते हैं iQOO Z7 5G के स्पेसिफिकेशंस की। बात करें इसकी डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.38 इंच की full H D plus AMOLED display मिलती है, जिसमें आपको twenty four zero zero into ten eighty pixels का रेजुलेशन मिलता है, साथ में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। इसमें आपको 360 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। ये smartphone Android 13 based Funtouch OS पर काम करता है। फ़ोन में octa core MediaTek Dimensity 920 processor और माली जी सिक्सटी एट जी का सपोर्ट है। इसमें आपको आठ जी बी तक रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी तक स्टोरेज का सपोर्ट मिलता है। साथ ही इसमें आपको आठ जी बी तक की वर्चुअल रैम का सपोर्ट भी मिलता है। तो अब तक इस वीडियो में तीन चीज़ें निकल कर सामने आई हैं। एक है कि Nord CE 3 Lite 5G में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो कि iQOO में आपको केवल 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। वन प्लस में दो स्टोरेज ऑप्शन है, जो कि एक सौ अट्ठाईस जी बी और दो सौ छप्पन जी बी है, जबकि iQOO में केवल आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज का ऑप्शन ही मिलता है।
वर्चुअल रैम में भी आपको वन प्लस में ज़्यादा मिलती है, जो कि सोलह जी बी है, जबकि आई क्यू में आपको केवल आठ जी बी तक की वर्चुअल रैम का सपोर्ट मिलता है। अब दोनों के कैमरे की बात करते हैं। OnePlus Nord C E three Lite में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें जो प्राइमरी कैमरा है वो 108 मेगापिक्सल का है। सेकेंडरी कैमरा इसमें आपको 2 मेगापिक्सल का मिलता है और तीसरा सेंसर जो है वो भी 2 मेगापिक्सल का है, जो कि एक मैक्रो लेंस है। फ़ोन में सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। बात करें iQOO Z7 5G के कैमरा सेटअप की, तो इसमें आपको डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरे के साथ ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट है। सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है। बात करें इसके सेल्फी कैमरे की, तो इसके फ्रंट में आपको सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। बात करें बैटरी की, तो OnePlus Nord C E three Lite five G में आपको पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी और 67 वोल्ट की सुपर वूक फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। फ़ोन में कनेक्टिविटी के लिए 5G, WiFi, Bluetooth 5.3, GPS, AGPS और USB type C port का सपोर्ट मिलता है। iQOO Z7 5G में आपको 4500 एम ए एच की बैटरी मिलती है, जिसके साथ 44 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। फ़ोन में कनेक्टिविटी के लिए आपको WiFi six, Bluetooth V five point two, G P S, three point five M M audio jack और U S B type C port का सपोर्ट मिलता है। अब बात करते हैं कि आपको इनमें से कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। कुल मिलाकर दोनों ही फ़ोन कीमत के हिसाब से दमदार स्पेसिफिकेशंस के साथ आते हैं। बैटरी और फास्ट चार्जिंग के मामले में OnePlus Nord C E three Lite five G थोड़ा आगे निकल जाता है। iQOO Z7 5G के कैमरे के साथ ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट है और इस फ़ोन के साथ आपको एमोलेड डिस्प्ले भी मिलती है। इन दोनों मामलों में iQOO आगे निकल जाता है। शानदार कैमरा और अच्छी डिस्प्ले के लिए आप iQOO Z7 5G को बाय कर सकते हैं। अगर बड़ी बैटरी, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट और आपको हाई रिफ्रेश रेट वाला स्मार्टफोन चाहिए तो आप OnePlus Nord C E three Lite five G को कंसिडर कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए।